Salman Khan को Weekend Ka vaar का मुद्दा दे दिया है Munawar Faruqui ने। अब कुछ बातें ऐसी है जो कि आप लोगों के लिए जानना बड़ी ज़रूरी होती है और मुझे इन सब चीज़ों के ऊपर गॉसिप करना बहुत ही मज़ा आता है। जल्दी जल्दी मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, करते नहीं हो आप लोग, जल्दी जल्दी जाके मुझे फॉलो करो क्योंकि वहाँ पर भी तो मेरी रील्स देखनी होती है, मेरे अलग अलग एक्सप्रेशंस आप लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर रिंकू, मुनावर और जो अभिषेक है बैठे ढेर सारी बातें कर रहे हैं। अब मुनावर ने बोला कि बिग बॉस ने बोल दिया कि तुम लोग लूप में चलते हो, अब अपना देख लो। तो अब हम लोग लूप में चल रहे थे, अब हम लोग कुछ नया कर सकते हैं, वेजिटेरियन एंड नॉन वेजिटेरियन, क्योंकि इस घर में बहुत सारे लोग हैं जैसे कि अंकिता, विक्की, नील, ऐश्वर्या और अभिषेक तो भी उधर ही जाएगा। और हमारी तरफ जो है ईशा, खानजादी और मनारा आ जाएंगे, वो नॉन वेजिटेरियन में ऐसा करके ऐड कर रहा है और बोलते हैं कि ये कर सकते हैं और इस तरीके से, क्योंकि उधर भी लगती रहेगी इधर भी लगती रहेगी, इधर भी बजती रहेगी उधर भी बजती रहेगी, तो ये मतलब कि इंटरेस्टिंग रहेगा, मज़ा बहुत आएगा। पर वहाँ पर अभिषेक का कहना ये है कि नहीं भाई ऐसा तो नहीं होगा, कोई नहीं माना तो ऐसी चीज़ें तो नहीं होगी। तो बोलता है माने या ना माने वो बात अलग है। अभिषेक बोलता है कि इंडिविजुअल होगा कि मतलब कि दो लोग मान गए कि हम घर का खाना बनाने के लिए तैयार हैं। यहाँ पर माजरा क्या हो रहा है, ये लोग ऐसी डिस्कशंस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इंडिविजुअल तो कर दिया है पर गैस की टाइमिंग अभी भी साढ़े चार घंटे ही है। तो साढ़े चार घंटे में आखिरकार किसको क्या बनाना है वो पुराने स्टाइल से ड्यूटीज़ नहीं बांट सकते, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है यहाँ पर खड़ी हो रही है। और अब Munawar Faruqui ने ये डिवाइड करने की बात बोली है, इस तरीके से गेम खेलने की बात बोली और इस तरीके से ऑडियंस को मज़ा आएगा। तो जैसे विक्की की प्लान्स जो है खोल देते हैं आ, सलमान खान, और जिस तरीके से प्लान जो है खुल जाते हैं, बिग बॉस खोल देते हैं कि भाई ये बात कर रहे थे मनारा के साथ विक्की, मुनावर ऐसा वैसा, जो कि आप लोगों ने एपिसोड में देखा। तो अब क्या लगता है आपको कि ये मुद्दा मिल चुका है Salman Khan को? इस बार क्या Salman Khan Munawar Faruqui का भी ये मुद्दा खोलेंगे? क्योंकि अभिषेक का कहना ये है कि कोई ऐसा नहीं करेगा। हालांकि आपका क्या कहना है कि ऐसा करेंगे Munawar Faruqui अगर अपने प्लान को अंजाम देंगे और ऐसी सब चीज़ें हो गई तो वो इंटरेस्टिंग होगा क्या? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।